Hello students, welcome again to learn Deetiman. तो आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 6 का चैप्टर नंबर 5, राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। तो चार चैप्टर हमने बहुत अच्छे से पढ़े हैं, एक्सरसाइज भी हम, हम लोगों ने उसकी कर ली थी। तो आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप स्टेट लेवल पे कर रहे हो चाहे सेंट्रल लेवल पर कर रहे हो, NCERT बुक जो है वो मस्ट है, यानी बहुत ज़रूरी है इनको पढ़ना। जिसने 6 से 12 तक की बहुत अच्छे तरीके से कवर कर ली, तो किसी भी कंपटीशन में आप जो है history, ज्योग्राफी, पॉलिटी से जो है वो आप पीछे नहीं रहते हो। चाहे आप रीट की तैयारी करो, चाहे आप सेकंड ग्रेड की, फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करो, आरएएस तक की तैयारी करो, NCERT बुक जो है वो पढ़ना बेहद ज़रूरी होता है। तो आज हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे जिस तरीके से आज हम जो है वो अपना मुखिया चुनते हैं मतदान करके, उसी तरीके से पहले क्या होता था, ठीक है, इस बारे में हम पढ़ेंगे। पहले जो है वो राजा का चुनाव कैसे किया जाता था। तो ये लड़का है, इसका नाम क्या है, संकरन है। ये उठा तो उसने देखा कि उसके नाना नानी वोट डालने जा रहे थे। दरअसल वे चुनाव केंद्र पर सबसे पहले पहुंचना चाहते थे। संकरन जानना चाहता था कि आखिर वे इतने उत्साहित क्यों थे। उसके नाना जी ने जल्दी में जो है उसको समझाने की कोशिश की और कहा, आज हम अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। तो देखिए, कुछ लोग जो है शासक कैसे बने ये हम जानेंगे, यानी कि आज तो हमें पता है कि मतदान के जरिए हम लोग अपने जो है शासक को चुनते हैं, लेकिन बहुत सालों पहले जो है शासक कैसे बनते थे। तो देखिए, ये चीज़ तो हमें भी समझ में आती है, हम चार चैप्टर पढ़ चुके हैं कि जो शक्तिशाली होता था तो वही राजा बनता था। लगभग 50 वर्षों से हम अपने शासकों का चुनाव जो है वो मतदान के जरिए करते आ रहे हैं, लेकिन बहुत पहले लोग जो है शासक कैसे बनते थे। हमने अध्याय 4 में यह पढ़ा कि कुछ जो राजा थे, कुछ राजा संभवतः जन, जन किसको कहा गया, लोगों को कहा गया, लोगों के द्वारा चुने जाते थे। परंतु करीब 3000 साल पहले राजा बनने की इस प्रक्रिया में जो है कुछ परिवर्तन हमें दिखाई दिए थे। कुछ लोग क्या करते थे, बड़े-बड़े यज्ञों का आयोजन करते थे और फिर जो है राजा बनते थे। अश्वमेध यज्ञ, इसके बारे में आप सभी जानते हैं कि एक ऐसा जो है आयोजन था, इसमें एक घोड़ा जो होता था इसको राजा के लोगों की देखरेख में स्वतंत्र विचरण के लिए छोड़ दिया जाता था। इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने रोका तो उसे वहां अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा से क्या करनी पड़ती थी, लड़ाई करनी पड़ती थी। ठीक है, ये प्रूफ करने के लिए कि वो जो है शक्तिशाली है। अगर उन्होंने घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब ये होता था कि अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा उनसे ज्यादा शक्तिशाली था। इसके बाद उन राजाओं को यज्ञ में आमंत्रित किया जाता था। यह यज्ञ विशिष्ट पुरोहितों के द्वारा संपन्न किया जाता था। इसके लिए उन्हें जो है उपहारों से भी सम्मानित किया जाता था। अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा बहुत शक्तिशाली माना जाता था। यज्ञ में आमंत्रित सभी राजा उसके लिए क्या लाते थे, उपहार लाते थे।
इन सभी आयोजनों में राजा का मुख्य स्थान होता था। उसे राज सिंहासन या बाघ की खाल के एक विशेष आसन पर बिठाया जाता था। युद्ध क्षेत्र में राजा का सारथी ही जो है उसका सहचर होता था। यज्ञ के अवसर पर वह राजा की विजयों तथा अन्य गुणों का जो है वो गान करता था। राजा के सगे संबंधी खासकर उसकी रानी है, पुत्र हैं, तो कई छोटे छोटे अनुष्ठान करने होते थे। अन्य सारे आमंत्रित राजाओं का काम क्या होता था? सिर्फ बैठकर यज्ञ की पूरी प्रक्रिया को देखना भर था। यानी ये जो राजा है इसकी प्रशंसा में बहुत सारे जो है गुणगान हो रहे हैं, तो इसको जो है सुन रहे हैं वो, ठीक है। तो राजा की प्रतिष्ठा जो है वो बढ़ जाती थी। राजा के ऊपर जो है पुरोहित पवित्र जल के छिड़काव के साथ अन्य कई अनुष्ठान करता था। विश्व अथवा वैश्य जैसे सामान्य लोग उपहार लाते थे, जिन्हें पुरोहित जो है वो क्या मानते थे? शूद्र मानते थे। उस समय उन्हें कई अनुष्ठानों में शामिल नहीं किया जाता था। तो ये ये चीज जो है वो आपको ध्यान में रखनी है कि उस समय जब अश्वमेध यज्ञ किया जाता था तो पुरोहित जो है वह जो विश्व होते थे, वैश्य होते थे, जो हम देखते हैं कि व्यापार का काम इनका है, तो इनको जो है पुरोहित शूद्र मानते थे और इनको जो है अनुष्ठानों में शामिल भी नहीं करते थे। तो ये हमने जाना अश्वमेध यज्ञ के बारे में, किस तरीके से राजा का जो है चुनाव होता था। तो यहाँ पर हम एक चीज पढ़ लेते हैं, बॉक्स में दी हुई है वर्ण। इस समय उत्तर भारत में खासकर गंगा यमुना क्षेत्र में कई ग्रंथ रचे गए। ऋग्वेद के बाद रचे होने के कारण ये उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे जाते हैं। इनके अंतर्गत जो है वो सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और अन्य ग्रंथ जो है शामिल हैं। ध्यान रखना है, ऋग्वेद जो है वह रचा गया वैदिक काल में, ठीक है, तो उसको वैदिक ग्रंथ कहा गया। और उत्तर वैदिक काल में जो उत्तर वैदिक ग्रंथ है किसको कहा गया? सामवेद को, यजुर्वेद को, अथर्ववेद को और इसके साथ अन्य ग्रंथों को। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और उनके संपादन की जो है वो विधियां बताई गई हैं। इनमें सामाजिक नियमों के बारे में भी बताया गया है। तो इन चारों वेदों के बारे में तो हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। उस समय समाज में जो है कई समूह थे, जिनमें पुरोहित, योद्धा, कृषक, पशुपालक, व्यापारी, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाला, जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। जहां कुछ पुरोहित और योद्धा वैभवशाली थे, वहीं कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान थे। दूसरी ओर पशुपालक, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, शिकारी और भोजन संग्राहक ये थे निर्धन थे। ठीक है, तो ध्यान रखना है कि एक जो जो कुछ किसान होते थे, व्यापारी होते थे, तो इनके पास पैसा होता था। बाकी जो लोग होते थे समाज के जो बाकी समूह थे तो वो थोड़े गरीब थे, जिसमें पशुपालक था, शिल्पकार था, श्रमिक था, मछली पकड़ने वाला था, शिकारी था और भोजन संग्राहक था। तो ये आपको ध्यान में रखना है। पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों में बांटा था। ठीक है, इन्हीं को वर्ण कहा गया। ठीक है, वर्ण जो है एक हम देखते हैं कि रंग जो होता है उसको भी हम वर्ण कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर वर्ण का अर्थ क्या है? वर्ग, यानी चार वर्गों में बांटा था पुरोहित ने। उनके अनुसार जो है प्रत्येक वर्ण के जो है वो कार्य भी निश्चित थे। तो पहला वर्ण जो था ब्राह्मणों का था, उनका काम क्या था? वेदों का अध्ययन, अध्यापन और यज्ञ करना। तो ये चीज ध्यान में रखनी है, ब्राह्मण का काम था वेदों का क्या करना, अध्ययन और अध्यापन, अध्ययन भी करना और अध्यापन भी करना और यज्ञ करना, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। जिनके लिए उन्हें उपहार मिलता था। दूसरा स्थान था शासकों का, जिन्हें क्षत्रिय कहा जाता था। इनका काम था युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना। तीसरा स्थान पर था विश या वैश्य। इनमें कृषक, पशुपालक और व्यापारी आते थे। क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। ये आप लोगों के लिए जो है वो हो गई इंपॉर्टेंट लाइन, ठीक है, एग्जाम में जो है वो आप लोगों के पूछी जा सकती है ये लाइन। क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही जो है यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में बन जाते हैं। वर्णों में अंतिम स्थान जो है शूद्रों का था। इनका काम था तीनों वर्णों की क्या करना, सेवा करना। इन्हें कोई अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था। जहां हमने अश्वमेध यज्ञ में क्या पढ़ा था कि वैश्य जो थे ना उनको भी अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था। बाद में जो है पुरोहितों ने जब चार वर्गों में बांटा तो तीन वर्ण जो हैं इनका काम, इन तीनों वर्गों का जो आ, सेवा करने का काम जो है किसका था, शूद्रों का। इनको जो अधिकार नहीं था अनुष्ठान करने का। औरत जो थी उसको भी शूद्रों के समान माना गया, यानी इनको भी अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं मिला। महिलाओं तथा शूद्रों को वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था, ठीक है, उत्तर वैदिक काल की बात हम कर रहे हैं। पुरोहितों के अनुसार सभी वर्णों का निर्धारण जो है वो जन्म के आधार पर होता था। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता की संतान ब्राह्मण ही रहेगी। बाद में कुछ लोगों को जो है अछूत माना गया। अछूत वर्गों में कुछ शिल्पकार, शिकारी, भोजन संग्राहक शामिल थे। साथ ही इनमें वे लोग भी आते थे जो शवों को दफनाने या जलाने का काम करते थे। इन लोगों से संपर्क अपवित्र माना जाता था। कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई हुई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया। कुछ लोग राजा को पुरोहितों से श्रेष्ठ मानते थे। कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारण सही नहीं मानते थे कि ये तो गलत है। हो सकता है क्षत्रिय का बेटा जो है पूजा पाठ करने में ज्यादा माहिर हो, वैश्य का बेटा जो है वह माहिर हो सकता है। तो ये लोग जो है नहीं मानते थे कि भाई जन्म के आधार पर जो है नहीं डिसाइड किया जा सकता वर्ण निर्धारण। इसके अतिरिक्त कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच भेदभाव उचित नहीं समझते थे। वहीं पर दूसरे लोग जो है वो व्यवसाय के आधार पर भी जो है जो भेदभाव था उसको नहीं मानते थे। जिस तरीके से हमने देखा कि जो शवों को दफनाने या जलाने का काम करते थे तो उनसे जो है संपर्क करना जो है ये अपवित्र मानता था, इनको छू ना लें ये लोग उनको, ठीक है, ऐसा माना जाता था। तो ये चीज़ भी जो भेदभाव था इसको भी गलत मानते थे। जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न करने का अधिकार जो है वो सबका हो। कई लोगों ने छुआछूत की आलोचना की और इस उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्र जैसे कई इलाकों में सामाजिक आर्थिक असमानता जो है वो बहुत कम थी। यहाँ पुरोहितों का प्रभाव भी बहुत सीमित था, ठीक है। तो याद रखना है कि उस समय जो पूर्वोत्तर क्षेत्र था यहाँ पर हमें सामाजिक और आर्थिक असमानता जो है वो बहुत कम दिखाई दी। यहाँ पर जो है जो लोग नहीं मानते थे, स्वीकार नहीं करते थे वर्ण व्यवस्था को, ठीक है, भेदभाव को नहीं मानते थे।
फिर देखिए, जन से क्या बना? जनपद। जन यानी कि लोग, ठीक है, और उसी से बना जनपद। महायज्ञों को करने वाले राजा अब जन के राजा ना होकर जनपदों के राजा माने जाने लगे। पहले तो लोगों ने जो उनको बना दिया था राजा, ठीक है, कुछ लोगों ने मिलकर जो है जिनको श्रेष्ठ माना, शक्तिशाली माना, उसको राजा बना दिया। अब जन के राजा ना होकर, क्योंकि महायज्ञ होने लगे, तो अब केवल जन के राजा ना होकर ये जनपदों के राजा माने जाने लगे। जनपद का शाब्दिक अर्थ जन के बसने की जगह होता है और ये जो है आपके एग्जाम में पूछी जा चुकी है, ठीक है। किस एग्जाम में पूछी गई ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये लाइन आपकी पूछी गई है। कुछ महत्वपूर्ण जनपद जो है मानचित्र चार में दिखाए गए हैं। पुरातत्वविदों ने इन जनपदों की कई बस्तियों की खुदाई की, जिसमें देखिए दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर, एटा के पास अतरंजी खेड़ा, ठीक है, ये प्रमुख थे। खुदाई से पता चला कि लोग झोपड़ियों में रहते थे, मवेशियों और अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, गेहूं, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल और सरसों जैसी जो है फसलें उगाते थे। तो यहाँ पर जो है एक आपको दिखाई दे रहा है बर्तन, चित्रित धूसर पात्र। इसके ऊपर जो है क्या बना हुआ है, चित्र बने हुए हैं। देखो आप इस तरीके से जो है इस पर डिजाइनें बनी हुई हैं, ठीक है, इसको चित्रित धूसर पात्र कहा गया। इस तरह के पात्रों में ज्यादातर थालियां और कटोरियां ही मिली हैं। ये पात्र बहुत ही पतली सतह के सुंदर चिकने हैं। शायद इनका प्रयोग खास मौकों पर महत्वपूर्ण लोगों को भोजन परोसने के लिए किया जाता था। तो इस तरीके का पुरातत्वविदों को जो है एक बर्तन मिला है और इसमें ज्यादातर थाली, कटोरी, गिलास जो है ये मिले हैं। यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन होता होगा, राजा होता होगा, ठीक है, या पुरोहित होते होंगे, उनको भोजन कराया जाता होगा इसमें, इतने सुंदर जो दिखाई दे रहा है। लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। इन पुरास्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र के रूप में जाना जाता था, ठीक है। जैसा कि इनके नाम से स्पष्ट है, इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई। ये आमतौर पर सरल रेखाओं, ज्यामितीय आकृतियों के रूप में है। तो ये आपको समझ में आ गया, बहुत ही सरल बात है ये। तो उसके बाद जन के बाद जनपद और उसके बाद आ गया महाजनपद। तो करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद जो हैं बहुत अधिक जो है वो महत्वपूर्ण हो गए। इस वजह से इनको क्या कहा गया, महाजनपद कहा जाने लगा। मानचित्र चार में कुछ महाजनपदों को दिखाया गया है और अधिकतर महाजनपदों की जो है एक राजधानी होती थी। कई राजधानियों में किलेबंदी की गई और इनके चारों ओर जो है लकड़ी, ईंट और पत्थर की जो है ऊंची दीवारें बनाई गई थी। तो ध्यान रखना है कि जो किलेबंदी की गई थी, यानी इनके चारों ओर जो है किसकी दीवारें बनाई गई, लकड़ी की बनाई गई, ईंट की बनाई गई और पत्थर की ऊंची दीवारें बनाई गई।
ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का जो है निर्माण किया था। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल, ऊँची और प्रभावशाली दीवार जो है खड़ी कर और शक्ति का प्रदर्शन भी करते थे। इस तरह के किले के अंदर रहने वाले लोगों और उस क्षेत्र पर नियंत्रण रखना जो है सरल हो जाता होगा। इस तरह की विशाल दीवार बनाने के लिए व्यापक योजना की बिल्कुल आवश्यकता पड़ती होगी, ठीक है। लाखों की संख्या में ईंटें और पत्थरों का इंतजाम भी करना पड़ता होगा। तो कौन करते होंगे? तो हजारों की संख्या में स्त्री, पुरुष और बच्चे इसके लिए अथक परिश्रम किया करते थे। इनके लिए जो है संसाधनों की आवश्यकता भी पड़ती होगी। तो महाजनपद काल में जो राजा थे वो अब सेना रखने लगे और इन सेना को जो है वो वेतन भी नियमित रूप से देने लग गए। कुछ भुगतान जो है वो संभवतः आहत सिक्कों के रूप में होता था, ठीक है। तो ये आहत सिक्के आपको ध्यान में रखने हैं, सिक्के जिनको पीट पीट कर जो है इनको बनाया जाता था। तो ये आहत सिक्कों के बारे में हम अच्छे से पढ़ेंगे अध्याय आठ में। ये एक दीवार आप देख रहे हो, कौशाम्बी किले की दीवार है। किसकी? कौशाम्बी किले की, ठीक है। ये और ये कहाँ पर है? ये आधुनिक जो उत्तर प्रदेश है इसके इलाहाबाद के पास में है कौशाम्बी, ठीक है। और ये पूछा जा चुका है। ईंट की दीवार का अवशेष है ये और इसके एक भाग का निर्माण जो है वो 2500 साल पहले हुआ। तो आप ये देख रहे हैं ये दीवार, इसका निर्माण जो है वो लगभग 2500 साल पहले हुआ, ठीक है। याद रखना है कौशाम्बी का किला, और ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में। नेक्स्ट देखें कर। महाजनपदों के राजा जो है वो विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे। हमने देख लिया इस सेना को नियमित रूप से वेतन भी देने लगे थे आहत सिक्कों के रूप में, इसलिए इन्हें प्रचुर संसाधनों की आवश्यकता होती थी। इसके लिए उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होती थी। अतः महाजनपदों के राजा लोगों के द्वारा समय-समय पर लाए गए उपहारों पर निर्भर न रहकर अब नियमित रूप से जो है कर वसूलने लगे। जब हमने जो है जनपद की बात की थी तो वहां पर जब हमने देखा अश्वमेध यज्ञ जब करवाया गया था तो वहां जो राजा होते थे वो जो अन्य राजा होते थे तो अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा के लिए उपहार लेके आते थे, ठीक है। तो वो एक कर के रूप में नहीं माना जाता था। लेकिन महाजनपद काल में अब क्या हो गया, थोड़ा सा परिवर्तन आया। अब जो है राजा उपहारों पर निर्भर ना रहकर नियमित रूप से कर जो है वो वसूलने लग गए, ठीक है, लोगों से। तो यहाँ पर देखिए अब कर किस किस रूप में वो वसूलने लग गए, तो यहाँ पर फसलों पर लगाए गए कर सबसे इंपॉर्टेंट थे, क्योंकि अधिकांश लोग जो हैं वो किसान ही थे, ठीक है, क्योंकि किसान जो हमने देखा धनी व्यक्तियों में आ रहा था। तो इनसे जो है उपज का, यानी जो भी जितना भी उपज हुआ है उसका एक बटा छेवां भाग जो है कर के रूप में निर्धारित किया जाता था। इसको क्या कहा जाता था? भाग कहा जाता था। तो फसलों पर लगाए जाने वाले कर को क्या कहा गया? भाग कहा गया। बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। महाजनपद काल में फसलों पर लगाए जाने वाले जो कर थे उनको क्या कहा गया? भाग कहा गया। और वह उपज का कितना हिस्सा था? एक बटे छठवां हिस्सा।
नेक्स्ट है, कारीगरों के ऊपर भी कर लगाए जाते थे और इनसे कैसे लिया जाता था कर? जो प्राय श्रम के रूप में चुकाए जाते थे, वही काम करके जो है ये कर देते थे। जैसे कि एक बुनकर है, लोहार है, सुनार है, इसको राजा के लिए जो एक महीने में एक दिन जो है वो बिल्कुल फ्री में काम करना पड़ता था, जो कि कर के रूप में इसका भुगतान माना जाता था। पशुपालक कैसे करता था? तो इसको जानवरों या उसके उत्पाद के रूप में जो है वो कर देना पड़ता था। व्यापारियों को सामान खरीदने और बेचने पर भी कर दे, देना पड़ता था। वहीं पर आखेटक और संग्राहक जो थे इनको जंगल से प्राप्त वस्तुएँ जो है देनी पड़ती थी। तो पहले जो है उपहार मन मर्जी देते थे, ठीक है, कोई कम कोई ज्यादा। अब जो है वो बिल्कुल डिसाइड हो गया महाजनपद काल में, राजा जो है नियमित रूप से जो है कर लेने लग गए। और अभी तक जो हमने पढ़ा है सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो आप लोगों के लिए ये है, कृषि में परिवर्तन। वहीं पर देखिए महाजनपद काल में कृषि में भी परिवर्तन होने लगा। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए। हल के फाल जो है वो अब लोहे के बनने लगे। तो हमने देखा उत्तर वैदिक काल में जो है लोहे की खोज हो गई। तो पहले जो है हल्के जो फाल लकड़ी के बने होते थे, तो अब जो है वो किसके बनने लगे? लोहे के बनने लगे। तो ये समझिए कि क्रांति आ गई कृषि के क्षेत्र में। अब कठोर जमीन को जो है लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से बहुत ही आसानी से जोता जा सकता था, तो जिससे क्या हुआ, फसलों की उपज बढ़ गई। दूसरे लोगों ने तो एक तो परिवर्तन ये आ गया, ठीक है, कि जो है लोहे का प्रयोग होने की वजह से जो है फसलों की उपज बढ़ गई। दूसरा जो था वो लोगों ने धान के पौधों का जो है रोपण शुरू किया, ठीक है, अब रोपना शुरू कर दिया। अर्थात खेतों में जो है वो बीज छिड़क कर धान उपजाने के बजाय पहले क्या करते थे कि खेतों में जो है वो बीज जो थे वो छिड़क के जाते थे, ठीक है। अब क्या करने लगे वो, उन प्रोग्रेस हो गई, उनको पता लग गया कि किस तरीके से पौध तैयार करनी है, ठीक है। उसके बाद अब क्या करने लगे, धान के पौधों को रोपना शुरू करने लग गए। तो ये जो था वो दूसरा परिवर्तन था, ठीक। पहला परिवर्तन हमने देखा क्या था, लोहे का प्रयोग। दूसरा परिवर्तन क्या था, धान के पौधे का रोपण। ये दो लाइन याद रखनी है। अब पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा पौधे जो है जीवित रह जाते थे, इसलिए पैदावार भी ज़्यादा अच्छी होने लगी। इसमें कमर तोड़ परिश्रम लगता था। ये काम ज़्यादातर जो है वो दास दासी, भूमिहीन खेती हर मजदूर जो थे ना वो करते थे, ठीक है। तो ध्यान रखना है। देखो इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट है कि राजा के द्वारा कर किस किस रूप में लिया जाता था। दूसरा इंपॉर्टेंट है कि कृषि में जो परिवर्तन हुआ, दो महत्वपूर्ण परिवर्तन कौन से थे, लोहे की खोज और उसके कारण जो है क्या हुआ, फसलों की उपज का बढ़ना, और दूसरा जो है रोपा जाने लगा पौधों को, ठीक है। तो इसके बाद जो है वो नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ से पढ़ेंगे सूक्ष्म निरीक्षण, जो एक मैप रह गया था जिसको मैंने आपको बताया कि उसे हम बाद में देखेंगे। तो जब हम इसको पढ़ लेंगे, मगध के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और भी अन्य महाजनपद के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम उस मैप को देखेंगे, वो हमें बहुत ही सरल तरीके से समझ में आ जाएगा।
तो जहाँ तक मैंने पढ़ाया है इसको आप जो है वो बार बार वीडियो को देखें। तो NCERT की बुक जो है बिल्कुल कहानियों की तरह से होती है, तो इनको आप समझने की कोशिश करिए और फिर जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है इनको याद रखने की कोशिश करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.